होम मेकिंग कोई डिग्री या डिप्लोमा नहीं जिसे चंद साल की पढ़ाई से हम हासिल कर सकते हैं। इनफैक्ट ये एक ग्रेजुअल एंड कंटिन्यूस प्रोसेस है जो हर नए दिन के साथ हमारी नॉलेज और स्किल्स में इजाफा कर रहा होता है, जो कि हम या तो अपने बड़ों से, एक दूसरे से या फिर सोशल मीडिया से सीखते हैं। सो, देखते हैं कि आज की वीडियो में कौन सी अपनी सुपर हैबिट्स शेयर करने वाली हूँ जिन्हें जिन्होंने एटलीस्ट मेरी होम मेकिंग जर्नी में मुझे बहुत हेल्प आउट किया। So without skipping let's dig into the video. अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to WomeniaATF with another video. I hope you all are good. I am also fine अल्हम्दुलिल्लाह। जी तो सबसे पहले तो तवा या पैन ग्रीस करने के लिए ऑलवेज़ यूज़ अ ब्रश और पुश स्प्रे बॉटल। उसके लिए ये बॉटल इजीली अवेलेबल है मार्केट में। मैंने इसको दराज से ऑनलाइन बाय किया था, बट जो लोग इसको बाय नहीं करना चाहते उनके लिए एक इजी डीआईवाई शेयर कर रही हूँ। घर में ये चॉकलेट या फिर कोई और स्प्रेड की बॉटल्स तो आती हैं, ये ग्लास की शीशे की बनी होती हैं, इनके ऊपर इस तरह से ये स्टिकर्स लगे होते हैं, बहुत ईजीली रिमूव हो जाते हैं। सिंपली आपने क्या करना है, जब भी आप कोई पानी बॉयल करें ना किसी चीज़ के लिए, तो आप उसमें इसको डिप कर दें थोड़ी देर के लिए। एक से दो मिनट के लिए डिप करने के बाद ना आप इसको ठंडा करके जब इसका ये रैपर रिमूव करेंगे ना, तो यकीन करें विद इन नो मिनट्स ये एकदम रिमूव हो जाएगा, सारी बॉटल ये क्लियर हो जाएगी और लगेगा ही नहीं कि ये किसी स्प्रेड की बॉटल है। और शीशा जो होता है ना वो बहुत इफ़ेक्टिव होता है हमारे स्पाइसेस के लिए और बहुत सारी चीज़ों के लिए, क्योंकि ये ईजीली वॉशेबल भी होता है, अच्छा भी लगता है, ट्रांसपेरेंट होता है, चीज़ अंदर से नज़र आती है, हमारे लिए ईजीली एक्सेसिबल होता है। तो जी इसको मैंने वॉश कर लिया। वॉश करने के बाद अब इसको मैं ड्राई कर लूँगी। ड्राई करने के बाद ना अब सिलिकॉन के ये ब्रशेज़ बहुत चीप रेट्स पर अवेलेबल होते हैं, घर में तो मौजूद ही होते हैं। इसी को बस मैं यूज़ करने वाली हूँ। इसकी हाइट के अकॉर्डिंग ना मैं यहाँ पर इसको एक मार्क दे लूँगी कि यहाँ तक जो है इसकी नेक ने आना है। तो यहाँ मैंने इसको मार्क कर लिया। अब चलते हैं इसके ढक्कन की तरफ। तो ढक्कन का भी ना इसी तरह से सेंटर ले लूँगी और उसके सेंटर में ना इसकी नेक के साइज़ का ना एक इस तरह से कट ड्रॉ कर लूँगी। इसको यहाँ से इस एरिया से मैंने रिमूव करना होगा ताकि इसके अंदर से ये पास हो सके। तो बस छुरी गरम करके ना इस जो मैंने मार्क किया था ना इसको मैं अच्छे से रिमूव कर लूँगी। बड़े ध्यान से आपने, बड़ा इजीली ये हो जाता है, बस आपने जो है इसकी नेक का साइज़ जो है वो एग्जैक्ट लेना है। तो ये इस तरह से रिमूव करने के बाद इस तरह होल हो जाएगा। अब इस होल से ना हम इस ब्रश को पास कर लेंगे तो इजीली ये पास हो जाएगा। थोड़ी सी अगर कोई स्पेस रह गई है ना, क्योंकि ये नीचे आकर थोड़ा नैरो हो रहा था, तो उस स्पेस को हम क्या करेंगे, फिल कर लेंगे। किसी भी हम अगर हम गन यूज़ कर रहे हैं या कोई भी स्टिकी सोल्यूशन यूज़ कर रहे हैं ना, तो उसकी हेल्प से ना इसको हम फिल कर देंगे। थोड़ी देर के लिए ड्राई होने के लिए रख देंगे। और अब ये ड्राई हो गया है तो ये देखें बिल्कुल इसके अंदर फिक्स हो गया है। तो अब हम चलकर इसको किस तरह से यूज़ करते हैं, उससे पहले ना ये जो ऊपर का जो लिड नज़र आ रहा है ना जिसके अंदर होल किया था, उसको ना मैं इस तरह से कवर कर दूंगी किसी भी पेपर के साथ। उसके अंदर इसी तरह से होल करके ना तो उसके ऊपर गम लगा के तो ये इस तरह एक अच्छी लुक भी इसकी आ जाएगी और लगेगा ही नहीं कि ये स्प्रेड की बॉटल थी। तो इस तरह से अब हमारी ये बॉटल तैयार हो गई है।
इसके अंदर अब हम अपना ऑयल जो है वो डाल लेते हैं। ऑयल डालने के बाद अब इसको अप्लाई कैसे करेंगे, अब आपने इसका लिड लगा देना है। लिड लगाने के बाद अब ये बिल्कुल रेडी है, कहीं कहीं पे भी जाकर आप इसको अपना पैन या तवा ग्रीस करने के लिए इजीली यूज़ कर सकते हैं। तो बिल्कुल उस तरह की बन गई ना, हमें मार्केट से बाय करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी और किसी किस्म के कोई भी पैसे लगाए बगैर हमने अपना तवा हो या पैन हो, कोई भी जगह हो ना, पराठा बनाने के लिए, अपना ब्रेड जो है उसको टॉस करने के लिए किसी तरह से भी ना हम आराम से इजीली अप्लाई कर सकते हैं और हमारा इससे ऑयल भी कम लगेगा और ये हेल्दी ऑप्शन भी हो गया और सेविंग भी हो गई ऑयल की। तो अब इसको ना मैं बिल्कुल ऑयल जिस ट्रे में मैंने रखे हुए ना उसके साथ ही रख दूँगी, तो मेरे लिए ईजीली एक्सेसिबल हो जाएगा और आराम से मैं इसको जब भी ज़रूरत होगी पकड़ लूँगी और यूज़ कर लूँगी। तो नेक्स्ट इसी तरह से अब हर घर में ही इस तरह से ऑनलाइन जो है वो हमारी शॉपिंग की चीज़ें तो आ रही होती हैं और इस तरह की पैकिंग्स में आती हैं। तो ये मैंने एक शर्ट मंगाई थी तो उसकी लाइनिंग इस तरह से की हुई थी, इस तरह के ही पेपर के साथ इन्होंने। तो ये पेपर मैं यूज़ करने वाली हूँ आगे चलकर किस तरह से। आप ये देखें, बच्चों की बुक्स होती हैं ना, उनके ऊपर इस तरह से ये बुक मार्क्स लगे होते हैं, या तो वो ये इस तरह के स्टिकी मार्क्स यूज़ कर रहे होते हैं, उसके ऊपर मार्किंग भी कर लेते हैं चैप्टर्स की या टॉपिक्स की, या उसके अलावा एक और ऑप्शन भी होती है, मैंने आपको लास्ट वीडियोज़ में बताया था कि हम इस तरह के जो टैग्स लगे आते हैं ना उनको भी यूज़ कर लेते हैं हमारे बुक मार्क के तौर पर। अब ये यूज़ तो हो जाते हैं, बट इनका एक ड्रॉबैक ये है कि ये एक ही रेलिवेंट पेज को ही ये बुक मार्क के तौर पर हम यूज़ करेंगे जिस पेज के अंदर इसको हमने फिक्स किया होगा। लेकिन अगर हमें चैप्टर्स चाहिए होंगे, ज़्यादा पेजेस के ऊपर चैप्टर्स जो हैं वो हमारे आ, होते हैं, तो अगर हम उसको पूरे चैप्टर को करना चाहें या पूरे टॉपिक को कवर करना चाहें तो उसके लिए फिर इस तरह का पेपर मैं यूज़ करती हूँ। और ये पेपर जो है इसको इस तरह से मैं फोल्ड दे लूँगी और दोबारा से उसको फिर से फोल्ड देकर ट्रायंगुलर शेप में ना उसको मैं इस तरह से फिक्स कर लूँगी। अब ये देखें ये ट्रायंगुलर शेप में आ गया। अब इसको मैंने कट कर लेना है। कट करके ये आपके पास एक अच्छा सा बुक मार्क आ गया जिसने आगे चलकर आपके पूरे टॉपिक को कवर कर लेना है। या तो आप इसको टेप के साथ भी कवर कर सकते हैं, स्कॉच टेप के साथ, या आप इसको स्टेपलर के साथ भी, जो चीज़ भी आपको अवेलेबल है ना, बस आपने दो इस तरह से ये स्टेपल कर लेना दो साइडों से। तो अब ये देखें हमारी एक पॉकेट बन गई। इस पॉकेट को ना हम इस तरह से अब अपने पूरे चैप्टर के ऊपर ना इस तरह से इंसर्ट कर देंगे। तो अब ये देखें जब भी हमारा दिल करेगा हम बुक खोलेंगे और उसमें से ये पूरा एक टॉपिक जो हमें चाहिए होगा ना वो हमारा बिल्कुल सेपरेट हो गया बाकी सारी बुक से। तो है ना ज़बरदस्त ये आइडिया। नेक्स्ट इसी तरह से जो हमारे वॉशरूम में हमारे टूथपेस्ट और टूथब्रशेज़ होते हैं ना, टूथब्रशेज़ एट टाइम कोशिश किया करें कि इनको कवर रखा करें, क्योंकि इस तरह से ये हाइजीनिक हो जाता है और इनके ऊपर कोई जर्म्स वगैरह नहीं लग रहे होते, क्योंकि वॉशरूम में इन्होंने कंटिन्यूसली पड़े रहना होता है। अब ज़्यादा देर पड़े रहने की वजह से ना इसकी बेस पर इस तरह से ये हमारी टूथपेस्ट जो है वो स्टिक हो जाती है या इस तरह से ये ना साफ़ करने वाले हो जाते हैं। कोशिश तो किया करें कि वन मंथ के बाद इनको डिस्कार्ड करके नया यूज़ कर लें, लेकिन उस दौरान एक आध दफ़ा इसको वॉश कर लें। तो वॉश करने के लिए क्या मैं करती हूँ, इस तरह से मैं पानी ले लेती हूँ, थोड़ा सा लूक वार्म गीज़र की साइड से पानी ले लूँगी, उसमें थोड़ा सा वाइट विनेगर ऐड कर दूंगी और थोड़ा सा ना बेकिंग सोडा लाइक दो टीस्पून मैं उसके अंदर डाल दूंगी। तो इससे एक ज़बरदस्त रिएक्शन होगा। देखेंगे ये बबल्स बनना शुरू हो गए हैं, दैट मीन्स कि एक बहुत ज़बरदस्त क्लिनजिंग एजेंट ये बन गया है। तो अब इसमें मैंने ना अपने ब्रश की जो नेक्स है ना उनको डिप कर देना है तकरीबन एक डेढ़ घंटे के लिए। तो ये देखेंगे रिएक्शन हो रहा है तो बहुत ज़बरदस्त ये क्लीन होने वाले आगे चलकर। तो मीन वाइल आपको बताती हूँ कि इस तरह ये जो हमारे सोप होल्डर्स होते हैं ना उसके अंदर मैं इस तरह का ये जो हमारे ब्यूटी ब्लेंडर्स होते हैं ना मैं उसको यूज़ करती हूँ। इसकी जगह पर अगर आप चाहें तो किचन में यूज़ होने वाले जो हमारे स्पॉन्जेस होते हैं ना, डिश वॉशर स्पॉन्ज, वो भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन इसका मटीरियल ना बहुत सॉफ्ट होता है, बहुत ही अच्छा होता है और अपने अंदर बिल्कुल पानी को एब्जॉर्ब कर लेता है। तो एक लेयर देने के बाद ना ऊपर मैं इस तरह ये जो है टॉयलेट सोप रख देती हूँ। अब जब सुबह मैं अपना फेस वॉश करने लगती हूँ ना, अगर मुझे लगता है कि उसके ऊपर थोड़ा सा कोई वो साबुन वगैरह या कुछ ये थोड़ा सा वेट हो गया तो उसको सिंपली मैं इस तरह से ना साफ़ कर लेती हूँ आराम से, और इसको साफ़ करके अच्छे से इसको स्क्वीज़ करके बिल्कुल इसका पानी निकाल के दोबारा रख देती हूँ। तो कुछ लोग कह रहे होते हैं ना कि ये पानी एब्जॉर्ब कर लेता है और गंदा हो जाता है हमारा सोप होल्डर, कभी भी नहीं होता। ये देखें बिल्कुल क्लियर है और कभी भी मुझे अपने सोप होल्डर को दोबारा वॉश करने की ज़रूरत नहीं पड़ी इस ब्यूटी ब्लेंडर की वजह से। तो मीन वाइल ना दो घंटे हो गए थे, तो अब मैं आपको ये ब्रश साफ़ करके दिखाती हूँ। तो आप ये देखें कि सिर्फ किसी भी एफ़र्ट के बगैर, बिना किसी चीज़ को बाज़ार से मंगाए, अब हम ये अपने टूथब्रशेस को साफ़ भी कर लेंगे। और एक महीने तक अगर हम इसको डिस्कार्ड नहीं भी करते ना तो हमारे ब्रशेस तो देखें ब्रिसल्स बिल्कुल क्लियर हो गए, उनकी बेस बिल्कुल क्लियर हो गई, कोई टूथपेस्ट नहीं फंसी हुई, कुछ भी नहीं है और ये बिल्कुल हाइजीनिक भी हो गए हैं। नेक्स्ट यूज़ के लिए बिल्कुल ज़बरदस्त हो गए हैं। इनको मैं ड्राई कर लूँगी। ड्राई करने के बाद फिर इनके ऊपर इनकी कैप्स देकर इनको इनकी जगह पर रख दूंगी। तो अब इनको मैं अगर नहीं भी चेंज करती ना, एटलीस्ट ये साफ़ तो हो गए। अब वो पानी जो था मैं डिस्कार्ड कर दूंगी इस तरह से वॉश बेसिन में। तो इस तरह से हमारे जो जर्म्स वगैरह हैं वो ख़त्म हो जाएंगे, क्लॉगिंग ख़त्म हो जाएगी और नेफ्थलीन बॉल भी रख दूंगी तो हाइजीनिक हो जाएगा। So this was all for today. Afsha from Karachi, Sadia Ambreen from Lahore and food recipes with Sobia, इन्होंने कल की वीडियो पे अच्छे कमेंट्स किए। अगर आप भी चाहते हैं आपका नाम लूँ तो अपने नाम और अपने सिटी नेम के साथ अच्छा सा कमेंट करें। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें, न्यू जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें। Take good care of yourself. See you in the next video. अल्लाह हाफिज़।